हेलो भाई लोग, बहन लोग, आ गए ले सब बीड़ू लोग। आज का हमारा टॉपिक है potential energy due to system of charges. भारी भारी वर्ड्स है, मतलब अगर बहुत सारे इलेक्ट्रिक चार्जेस है तो उसकी POTENTIAL ENERGY कैसी होगी, कितनी होगी। और ये कैलकुलेट करने के लिए फ्रेंड्स हम एक एग्जांपल लेंगे। अगर आपने SUPER 30 movie देखी है जिसमें आनंद कुमार नाम के टीचर जो पटना के हैं, उनका रोल Hrithik roshan ने किया था, वो किरदार निभाया था बहुत अच्छे से। और उन्होंने मूवी में एक सीन है जिसमें अपने स्टूडेंट्स को एक क्वेश्चन पूछा था कि आप 30 बच्चे हैं, 30 स्टूडेंट्स हैं, अगर हर एक बच्चा सबके साथ शेक हैंड करता है और शेक हैंड रिपीट नहीं होना चाहिए, तो टोटल कितनी बार शेक हैंड किए होंगे, वो हैंडशेक्स की टोटल नंबर ऑफ हैंडशेक्स मतलब कितने होंगे, वो कैसे कैलकुलेट करते हैं, वो इस वीडियो में हम देखेंगे। और दोनों का कनेक्शन है, हमारा जो टॉपिक है potential energy due to system of charges और ये SUPER 30 वाला जो क्वेश्चन है, दोनों के आंसर कैसे मिलते हैं ये हम देखेंगे इस वीडियो में। फ्रेंड्स, तो सबसे पहले जो SUPER 30 movie थी उसमें जो क्वेश्चन पूछा था उसमें कुछ ऐसा था कि 30 स्टूडेंट्स होते हैं और हर एक को एक दूसरे के साथ शेक हैंड करना होता है, हैंडशेक करना है, तो फिर टोटल कितनी बार वो हैंडशेक होगा। तो समझ लो एक रूम है, इसकी मैं शॉर्टकट मेथड भी आपको लास्ट में बताऊंगा, बट पहले इसे समझना जरूरी होता है। कोई भी शॉर्टकट मेथड डायरेक्ट आपको लॉन्ग टर्म के लिए यूजफुल नहीं हो सकती, उसके डिटेल में आपको जाना पड़ता है और बाद में वो शॉर्ट मेथड आपको काम लगती है, ये हमेशा याद रखो। तो एक रूम है, रूम में सबसे पहले स्टूडेंट एक, स्टूडेंट नंबर 1, हम उसे रोल नंबर देंगे 1 टू 30। पहला एक स्टूडेंट गया समझो, अब वो अंदर गया तो वो किसी के साथ शेक हैंड नहीं कर सकता क्योंकि वो अकेला बंदा है रूम में, तो वो खुद के साथ शेक हैंड भी नहीं कर सकता, इट इज नॉट अलाउड। तो जीरो शेक हैंड हुए अगर एक स्टूडेंट रूम में गया तो। रूम में जाने के लिए डोर मैं ड्रॉ कर देता हूं, आप पूछोगे अंदर कैसे गया, तो ये सिर्फ एक एग्जाम्पल है। अब जब सेकंड स्टूडेंट अंदर जाएगा रोल नंबर 2, तो 1 और 2 एक दूसरे के साथ शेक हैंड करेंगे। 1 का 2 के साथ या 2 का 1 के साथ जो शेक हैंड हो रहा है उसे एक ही बार कैलकुलेट करना है। शेक हैंड में 1 2 एंड 2 1 दोनों डिफरेंट नहीं हो सकते। जैसे मैं और आप अगर शेक हैंड कर रहे हैं तो फिर वो एक बार ही हमें कैलकुलेट करना है। तो यहां पे 1 एंड 2 का एक शेक हैंड होगा, फिर अगर रोल नंबर थ्री अंदर रूम में एंटर हो रहा है, रोल नंबर थ्री, तो वन एंड टू जो ऑलरेडी रूम में है वो अब थ्री के साथ शेक हैंड करेंगे, मतलब one three and two three, मतलब दो शेक हैंड होंगे, shake hand between one and three and handshake between two and three, तो टोटल दो शेक हैंड होंगे। अब अंदर रूम में तीन है और अगर फोर नंबर वाला रोल नंबर अंदर एंटर हुआ, वो स्टूडेंट एंटर हुआ, तो फिर वन को फोर के साथ करना पड़ेगा, टू को फोर के साथ, थ्री को फोर के साथ, मतलब थ्री हैंडशेक्स होंगे। ओ मतलब zero plus one plus two plus three, अगर आप इसे गौर से देख रहे हो तो एक पैटर्न बन रही है। अगर रोल नंबर फाइव रूम में एंटर हुआ तो ऑलरेडी जो चार अंदर मौजूद है रूम में, उन चारों को फाइव के साथ हैंडशेक करना पड़ेगा, मतलब प्लस फोर हैंडशेक्स। ऐसे करते करते अगर सिक्स रोल नंबर अंदर आ रहा है तो ऑलरेडी जो पांच अंदर रूम में है वो हर एक इसके साथ हैंडशेक करके पांच बार हैंडशेक्स बढ़ जाएंगे। मतलब ऐसे करते करते लास्ट वाला जो रोल नंबर थर्टी आएगा वो ऑलरेडी अंदर जो ट्वेंटी नाइन स्टूडेंट्स प्रेजेंट है रूम में उन सब के साथ हैंडशेक करेगा, मतलब up to up to up to, ऐसे plus six plus seven plus करते करते लास्ट में ट्वेंटी नाइन होगा। ट्वेंटी नाइन, थर्टी नहीं लेना है, थर्टी नंबर रोल नंबर वाला स्टूडेंट जब अंदर जाएगा तो ऑलरेडी अंदर ट्वेंटी नाइन स्टूडेंट्स होंगे और वो हर एक रोल नंबर थर्टी से हैंडशेक करेंगे। तो जीरो से ट्वेंटी नाइन नंबर तक के जो भी फिगर्स है उनका अगर आप सम कर देते हो then you will get answer. इसकी शॉर्टकट मेथड क्या है? मैथ्स में इसे हम n n minus one by two से सॉल्व कर सकते हैं डायरेक्टली, और ये थोड़ा मैथ्स में डिटेल में जाना पड़ता है तो ऐसी फॉर्मूलाज भी आपको मिल जाती है, मैथ्स के टॉपिक में आता है ये सब। एन यहां पे आपको टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स लेने होंगे। अगर मैं थर्टी को एन ले लेता हूं तो thirty into thirty minus one मतलब ट्वेंटी नाइन डिवाइडेड बाई टू, तो फिफ्टीन इंटू ट्वेंटी नाइन जो होगा वो इन सब का टोटल होगा। तो मैंने भी ये कैलकुलेट कर लिया और आंसर मिल रहा है फोर थर्टी फाइव दोनों का। मतलब ऐसे इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हो। तो मूवी में भी बाद में एक स्टूडेंट ये आंसर देता हुआ सीन बताया है जिसमें टीचर को भी प्राउड होता है, वो मेरे बच्चे सीख रहे हैं, स्टूडेंट सीख रहे हैं। तो फोर थर्टी फाइव आंसर उसका होता है जो स्टार्टिंग में स्टूडेंट्स को नहीं पता होता है, बट ऐसी पैटर्न होती है तो आप इसे सॉल्व कर सकते हो। यहां आपको क्या समझना है, अगर आपको ऐसे ट्वेंटी फाइव पार्टिकल्स दिए हैं तो आपको वन टू ट्वेंटी फोर जो भी फिगर्स है सारे नंबर्स उनका समेशन करना है, क्योंकि यहां थर्टी स्टूडेंट्स थे तो वन टू ट्वेंटी नाइन का हमने समेशन किया। तो वैसे ही अगर ट्वेंटी फाइव स्टूडेंट्स होते तो वन टू ट्वेंटी फोर नंबर का मैं समेशन करता, one plus two plus three plus four plus up to up to twenty four तक मैं ऐड करता। और ये शॉर्ट मेथड तो है n n minus one by two, इसे भी आप यूज कर सकते हो। तो अब हमारा जो टॉपिक है इसकी बात करेंगे जिसमें हम इलेक्ट्रिक POTENTIAL कैसे फाइंड करना होता है वो सीखेंगे। बट सबसे पहले फॉर्मूला देखनी पड़ेगी Physics में। सपोज यहां पे एक चार्ज Q1 है, रूम में रोल नंबर 1 आ गया है, समझ लो टॉपिक वही है, एक चार्ज है Q1 room में और कोई नहीं है। यहां से एक P point है, जब भी रोल नंबर 2 आएगा तो यहां पे उसे हम रखेंगे। तो पहले एक फॉर्मूला याद कर लेते हैं, distance between this two points is 1 and P, R1P, because ये Q1 है और ये पॉइंट P है। अभी ये पॉइंट खाली है, मतलब यहां पे कुछ नहीं है। Q2 को अभी हम लाए नहीं है, बाद में लाएंगे इनफाइनाइट से P point पर, बट अभी हम POTENTIAL फाइंड करेंगे and we know that formula of electrostatic potential due to a point like charge. Okay, तो पॉइंट लाइक चार्ज की वजह से जो POTENTIAL यहां पे होगा V1P, V1 भी लिख सकते हैं, V1 equals to K 1 upon 4 pi epsilon 0 Q1 and R, R मतलब R1P लिखेंगे। K Q by R वाली फॉर्मूला आपको याद होगी, ये वही फॉर्मूला है, आप इजीली K Q1 by R1P भी लिख सकते हैं। तो due to Q1 a point like charge, here we have potential at this point V1, और V1 की वैल्यू हमें पता है। अब हम POTENTIAL ENERGY लर्न करने के लिए क्या सोचते हैं, ये V1 मतलब एक कूलम चार्ज को अगर हम इनफाइनाइट से यहां पे लाएंगे, इनफाइनाइट मतलब रूम के बाहर से, इनफाइनाइट से अगर हम 1 कूलम चार्ज को यहां पे रखेंगे तो इतना वर्क डन होगा। तो 2 कूलम के लिए डबल वर्क डन होता है, अगर हम 2 कूलम को यहां पे रखेंगे तो 2 V1 जितना वर्क डन होगा, because friends we know W equals to QV, ये फॉर्मूला है। ओके, 2 कूलम के लिए 2V, 3 कूलम के लिए 3V, तो ऐसे हम लिख सकते हैं। तो यूनिवर्सली हम QV लिख सकते हैं। तो सपोज हम अब Q2 को, रोल नंबर 2 आ रहा है अब रूम में, यहां पे हम लाने वाले हैं, तो Q2 एंड V1 दोनों का मल्टीप्लीकेशन करने से हमें टोटल वर्क डन मिल जाएगा। Q2 and V1, V1 is K, K मतलब 1 upon 4 pi epsilon 0 Q1 by R1P। तो हमें फॉर्मूला क्या मिल रही है, K Q1 Q2। Sometimes they write K, sometimes they write 1 upon 4 pi epsilon 0, both is valid. K Q1 Q2 divided by R12। ये डिस्टेंस अब हम 1 और 2 के बीच का 1 2 भी लिख सकते हैं, क्योंकि P पॉइंट पे ही हमने Q2 को रख दिया है, तो ये डिस्टेंस R12। तो ऐसे वर्क डन मिल जाएगा, और जो वर्क डन होता है वही यहां पे POTENTIAL ENERGY बन जाती है दोनों की सिस्टम की। ये हमें पता है, because law of conservation of energy हमें पता है, जो भी हम कुछ करते हैं वो कभी वेस्ट नहीं होता। ओके, भगवत गीता में भी ये लिखा है, करेलू फोगट जतू नहीं। तो फिर आपने जो भी वर्क डन किया है वो यहां पे POTENTIAL ENERGY के फॉर्म में स्टोर हो जाएगी सिस्टम में। तो POTENTIAL ENERGY of this two charges, समझ लो ये शेक हैंड हुआ दोनों के बीच में, और जो POTENTIAL ENERGY बन रही है वो है K Multiplication of both electric charges Q1 and Q2 divided by distance R12। तो जो भी वर्क डन हुआ है वो वेस्ट नहीं हुआ है, वो सिस्टम की POTENTIAL ENERGY बन गई है। तो सबसे पहले यहां पे शेक हैंड मतलब ये POTENTIAL ENERGY हमें समझनी होगी। ओके, जो शेक हैंड SUPER 30 में था वो शेक हैंड एक सिस्टम बनी दोनों की, और वो यहां पे POTENTIAL ENERGY बनी, ऐसा सोच लेंगे। और अब आप इसमें ऐड करते जाओगे, सपोज यहां पे कोई थर्ड चार्ज आ गया Q3, रोल नंबर 3 अब रूम में एंटर हुआ, तो फिर कितनी POTENTIAL ENERGY सिस्टम की होगी, अब आप ये कैलकुलेट कर सकते हो। रोल नंबर 3 Q3 के साथ Q1 भी अपनी एक पैर बना लेगा और Q2 को भी पैर बनानी पड़ेगी। ऑलरेडी एक पैर तो है ही 1 और 2 की, और अब जब रोल नंबर 3 ऐड हुआ तो अब और दो पैर ऐड हो जाएगी फ्रेंड्स। पहले एक पैर बनी, अब दो पैर, क्योंकि रोल नंबर 3 एंटर हुआ। जब रोल नंबर 4 ऐड होगा तो ऑलरेडी रूम में जो 3 है उनके साथ वो 3 पेयर्स बना देगा, प्लस 3। तो सेम कंसेप्ट हुआ ना, यहां पे सिर्फ आपको फॉर्मूला Physics वाली लगानी है। टोटल POTENTIAL ENERGY कितनी होगी, पहले होगी U12, मतलब 1 और 2 की पेयर बन गई। फिर जब 3 एंटर हुआ तो U13 and U1, U13 and U23 हम ऐड कर देंगे। 2 और 3 भी शेक हैंड करेंगे, 1 और 3 भी शेक हैंड करेंगे, और ऐसे करते करते हम मिलाते जाएंगे। अगर रोल नंबर Q4 ऐड हुआ, चार्ज Q4, तो फिर U14, U24, U34, ऐसे हम ऐड करते जाएंगे। तो मतलब अगर एग्जैक्ट 30 चार्जेस लेके अगर हम ये कैलकुलेट करते हैं तो पहले पैर बनेगी U12 की, फिर उसके बाद U, अब 3 ऐड होगा तो 1 3 एंड 2 3, 3 के साथ ये दोनों पैर बनाएंगे। उसके बाद 4 ऐड होगा तो U14, U24, U34। अब 5 नंबर ऐड होगा Q5 तो U15, U25, U35, U45। आप देख सकते हो 1 plus 2 plus 3 plus 4, total number of pairs ऐसे ही बढ़ रही है। अगर 6 नंबर वाला रोल नंबर वाला स्टूडेंट अगर ऐड हुआ अंदर तो यहां पे प्लस 5 कर देंगे क्योंकि और 5 पेयर बन जाएगी। तो ऐसे टोटल नंबर ऑफ पेयर्स आप कैलकुलेट कर सकते हो। एंड फाइनली POTENTIAL ENERGY की फॉर्मूला, इसमें सारी फॉर्मूला मतलब U12, U13, U23 plus up to up to जो भी आप ऐड कर रहे हो उनके फॉर्मूलाज तो Physics में मैंने अभी आपको बताया। 1 और 2 की पेयर है तो K Q one Q two divided by R one two. Here R one two is distance between 1 and 2, फिर वन थ्री में क्या होगा, K Q one Q three divided by R one three. यहां पे सिस्टम वन और थ्री की है तो दोनों के बीच का डिस्टेंस आपको लिखना पड़ेगा, distance between roll number one and three. Okay, अब ऐसे ही K Q two Q three divided by R two three, distance between Q two and Q three. ऐसे करते करते आप बना सकते हो। और अगर ऐसे थर्टी चार्जेस है, क्यू थर्टी तक है, तो फिर टोटल ये pair one plus two plus three plus ये फोर थर्टी फाइव पेयर बन जाएगी। फोर थर्टी फाइव स्टेप्स आपको लिखने पड़ेंगे। बट फाइनली के कॉमन निकाल के one upon four pi epsilon zero common निकाल के आप फॉर्मूला को ऐसे लिख सकते हो आगे, Q one Q two divided by R one two, Q one Q three divided by R one three, Q two Q three divided by R two three, up to up to up to, ऐसे टोटल फोर थर्टी फाइव स्टेप्स आएंगे अगर आपने टोटल थर्टी चार्जेस लिए हैं तो। तो यहां पे आपको दोनों आंसर मिल गए, मतलब दोनों का कंसेप्ट सेम है। मैथ्स यहां पे Physics में हम ऐसे अप्लाई करेंगे। तो ये आपको समझना है ये topic, potential energy due to system of charges. तो ये जो टॉपिक है इसका अब हम एक कैलकुलेशन वाला एक न्यूमेरिक का पार्ट लेंगे, जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे हमें सिस्टम की POTENTIAL ENERGY फाइंड करनी होती है। तो एक गिवन एग्जांपल है जिसमें एक स्क्वायर है, side length is a, okay, all sides are equal in square. ये चार्जेस भी हमने क्यू क्यू इक्वल लिए है, कॉर्नर पे रख दिए चारों कॉर्नर पे। अब हमें इस सिस्टम की POTENTIAL ENERGY फाइंड करनी है। अब ये सिस्टम बनी कैसे होगी, वन बाय वन पहले हम सोचेंगे। देखो रूम में जैसे रोल नंबर वन आया, टू आया, थ्री आया, ऐसे सोचते हैं कि पहले ये आया होगा रोल नंबर वन। ये थोड़ी लॉन्ग प्रोसेस होती है, बट बिलीव मी प्रैक्टिस करने के बाद आपको ये इजीली सॉल्व करना आ जाएगा, आपके प्रॉब्लम्स इजीली बन जाएंगे। तो पहले थोड़ी आपको पेशेंस रखनी होती है। तो पहले रोल नंबर वन यहां क्यू रख दिया, इसकी तो किसी के साथ पेयर नहीं बनेगी, खुद अकेला है तो जीरो पेयर। उसके बाद टू नंबर वाला चार्ज, चार्ज इक्वल है Q Q Q, but numbering हमें करना पड़ेगा क्योंकि हमें पेयर बनानी है। तो यू वन टू या two U, U two one लिखो, दोनों इक्वल ही है, वन टू लिखो या टू वन, उससे फर्क नहीं पड़ता है। तो ये एक पेयर बन गई। अब जब थ्री आएगा तो थ्री की वन के साथ और टू के साथ दोनों के साथ पेयर बनेगी, three one and three two, three दोनों के साथ पेयर बनाएगा, मतलब जीरो पेयर, वन पेयर, टू पेयर, ऐसे आगे बढ़ते जाएंगे। जब रोल नंबर फोर आएगा, ये भी क्यू चार्ज है, सेम है, तो फोर की वन के साथ U four one plus U four two plus U four three, ऐसे तीन पेयर बनेगी, टोटल सिक्स पेयर बन जाएगी।
इससे ज्यादा नहीं बन सकती, सिक्स पेयर। और वैसे भी मैथ्स की ये फॉर्मूला पता है N N minus one by two, तो चेक कर लो। अगर चार, फोर चार्जेस है यहाँ पे तो four three by two, N minus one, four में से एक गया थ्री होगा, तो नंबर ऑफ पेयर्स आपको इससे मिल जाएगी सिक्स। ओके, तो one two three four five six, six pair बन रही है। ये हम इस फॉर्मूला से भी पता लगा सकते हैं। बट फ्रेंड्स ये Physics का क्वेश्चन है, इसमें सिर्फ इतना नहीं पूछेंगे कि कितनी पेयर बन रही है, नहीं, हमें पेयर्स तो फाइंड करनी है, बट अब टोटल POTENTIAL ENERGY भी फाइंड करनी है। तो टोटल POTENTIAL ENERGY फाइंड करने के लिए अब हम फॉर्मूला लगाएंगे। जैसे पहली पेयर बनी थी यू वन टू, ये सारी जो पेयर बनी थी, फिर यू वन टू के बाद थ्री आया तो थ्री वन, थ्री टू, फिर फोर आया, फोर वन, फोर टू, फोर थ्री। तो इन सब की अब हमें फॉर्मूला लगानी होगी। इसकी फॉर्मूला के क्यू क्यू बाय ए लिखेंगे। देखो वन एंड टू के बीच का डिस्टेंस ए होगा तो मैंने ए लिख दिया, दोनों के चार्जेस क्यू क्यू है तो क्यू स्क्वायर हो जाएगा। तो ऐसे हर एक की वैल्यू लिख सकते हैं। बट थ्री वन देखो, थ्री वन, थ्री वन में ये डिस्टेंस ज्यादा है, वन टू का डिस्टेंस कम है, थ्री वन का ज्यादा है, ये देखना पड़ेगा डिस्टेंस। वन और थ्री की जब पेयर बन रही है तो नीचे कितना डिस्टेंस लिखोगे, ए एंड ए। अगर ये दोनों परपेंडिकुलर है तो अकॉर्डिंग टू पाइथागोरस ये डिस्टेंस हो जाएगा रूट टू ए, तो फिर हमें डिस्टेंस नीचे रूट टू ए लिखना होगा। चार्जेस क्यू क्यू है, दोनों के पास सेम है, बट डिस्टेंस थोड़ा ज्यादा है। तो ऐसे सबकी POTENTIAL ENERGY की फॉर्मूला लगाते जाओ और आपको टोटल जो सिस्टम बन रही है इसकी, उसकी POTENTIAL ENERGY मिल जाएगी। तो ऐसे ये सॉल्व करना है, बट डू स्मार्ट वर्क। ऐसे one by one, one by one आप सॉल्व करते जाओगे तो फिर ये प्रोसेस लेंथी हो जाएगी। ये तो चार ही चार्जेस है, फोर ही ओनली। अगर सिक्स या एट देंगे तो और बढ़ जाएगी आपकी मतलब प्रॉब्लम्स। तो फिर इसे इजीली कैसे सॉल्व करते हैं देख लो। इसमें से चार पेयर ऐसी है, वन टू, फिर three two, four one and four three. ये पास पास वाली जो है, ये जो चार पेयर है जिसको मैंने ये मार्क किया है, ये राइट की निशानी की है, ये चारों पेयर इक्वल ही है क्योंकि उनके बीच का distance A A A A A A A, ये सारा डिस्टेंस मतलब चारों डिस्टेंस सेम है। तो हम यहां फोर टाइम्स के क्यू स्क्वायर बाय ए अगर लिख दे, वैसे भी यहां पे चार बार हम लिख नहीं वाले, तो ये काम थोड़ा आसान हो जाएगा। तो डू सम स्मार्ट वर्क और ऐसे चार जोड़ का चार पैर जो बन रही है उसका एक साथ में ही हिसाब कर दो, तो आपको ये चार पैर की टोटल POTENTIAL ENERGY मिल जाएगी। अब दो कौन सी पैर बची, ये वाली, ये दोनों जिसे मैंने बॉक्स किया हुआ है, थ्री वन क्योंकि वो आमने सामने है, एंड फोर टू, उसमें डिस्टेंस ए नहीं है, ये डिस्टेंस ज्यादा होगा रूट टू ए, तो ऐसी दो पैर एक साथ लिख दो, के Q square by root two A, and you will get total POTENTIAL ENERGY of the system.
अब K Q square by A common निकाल लो, ब्रैकेट में बचेगा four plus two by root two, two by root two is root two, ऊपर रूट टू रहेगा, and four plus root two is one point four one four, उसमें ऐड कर दो five point four one four K Q square by A. This is potential energy of given system. ऐसे इसे सॉल्व करना था, तो स्मार्ट वर्क से ये इजी हो जाएगा। मैंने पहले ही बोला था कि थोड़ी पेशेंस रखो, एंड में आपको ऐसी इजी मेथड्स मिल जाएगी जिसमें आपको बारी-बारी ये कैलकुलेट नहीं करना पड़ेगा। तो अब आप सेल्फ स्टडी में ये एक चैलेंज ले लो, ये एक क्वेश्चन ले लो जिसे सॉल्व करना है आपको खुद। अब मैं स्क्वायर के बदले क्यूब लेने वाला हूं ऑफ साइड ए, ए साइड वाला जिसकी साइड लेंथ ए है, ऐसा एक क्यूब लेंगे, three D cube, not square. Q Q Q Q, हर एक उसके एंड पॉइंट पे मतलब कॉर्नर्स पे हमने क्यू रख दिया है चार्ज, मतलब टोटल एट चार्जेस हो गए, ऊपर क्यू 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 फोर, नीचे फोर एट। अब एट चार्जेस है तो पहले आपको सोचना है पेयर कितनी बनेगी। एट चार्जेस है तो eight into seven by two N, N minus one by two, twenty eight pairs बनेगी। और ये इजीली सॉल्व करना है आपको, तो ऐसे ही थोड़ी शॉर्टकट बनानी पड़ेगी आपको, तो ये ट्राई करो। और एक लेवल अगर आपको इसको टफ बनाना है तो सेंटर पे माइनस टू क्यू रख दो, और कोई एक चार्ज रख देते हैं सेंटर पे माइनस टू क्यू, मतलब अब नाइन चार्जेस हो गए, eight Q Q and one minus two Q on the centre of this cube. तो उसमें नाइन चार्जेस मतलब nine N N minus one by two, nine into eight by two, thirty six pair बनेगी इसमें। तो ये उससे आगे के लेवल का क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, अगर आपके कंसेप्ट क्लियर है तो आप लेवल बाय लेवल क्वेश्चंस भी सॉल्व कर सकते हो, फिर चाहे वो neet के लेवल का हो या jee मेंस के या jee एडवांस के, आपके कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए। एक बार आपने यहां से कंसेप्ट क्लियर कर लिया फिर तो निकल पड़ी, फिर आप ऐसे प्रॉब्लम्स भी सॉल्व कर पाओगे जिसमें थर्टी सिक्स पेयर्स आती है। तो ये सेल्फ स्टडी में, और इसका आंसर मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के दो। तो मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ नेक्स्ट टाइम। एंजॉय।